हे गाइस, कैसे हो सब? मैं हूं बादल और स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे आप एक product mockup क्रिएट कर सकते हो फोटोशॉप में। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखना ताकि आपका कोई भी स्टेप मिस ना हो और आप भी इसी तरीके से इजीली एक product mockup क्रिएट कर सको। तो चलिए बिना कोई देरी किए वीडियो शुरू करते हैं।
तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने ओपन किया है एडोबी फोटोशॉप। तो स्टार्ट करते हैं एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट करके। इस डॉक्यूमेंट को हम नेम कर देते हैं मॉकअप। यहाँ पे जो मैं साइज लेने वाला हूँ वो है 1920 पिक्सल्स विथ में और हाइट में हम इसे कर देते हैं 1080 पिक्सल्स। मेक श्योर करें रेजोल्यूशन 300 हो, कलर मोड RGB 8 bit और क्लिक करेंगे क्रिएट पे। तो स्टार्ट करते हैं एक रेक्टेंगल क्रिएट करके। रेक्टेंगल क्रिएट करने के लिए मैं सिलेक्ट करूंगा एक रेक्टेंगल टूल और क्रिएट कर लूंगा एक रेक्टेंगल और इसका जो विड्थ है उसे मैं कर देता हूँ 500 पिक्सल्स पे सेट और हाइट में हम इसे कर देते हैं 800 पिक्सल्स और इसका जो कलर है उसे मैं कर दूंगा ये ब्लू पे सेट। अब हमें इसे Smart object में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए मैं राइट क्लिक करूंगा लेयर पे और सिलेक्ट करूंगा कन्वर्ट टू Smart object. फिर से मैं एक्टिवेट करूंगा रेक्टेंगल टूल और एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लूंगा और इसका जो विड्थ है उसे मैं करूंगा 200 और हाइट हमें इसे सेम रखनी है 800 और जो कलर है उसे मैं सिलेक्ट करूंगा ये डार्क ब्लू पे। इसे भी हमें Smart object में कन्वर्ट कर लेना है। राइट क्लिक करके सिलेक्ट करना है कन्वर्ट टू Smart object. इसे हम नेम कर देते हैं फ्रंट और इसे हम नेम कर देते हैं साइड। कंट्रोल टी प्रेस करना है ट्रांसफॉर्म करने के लिए और सिलेक्ट करना है पर्सपेक्टिव और इसे हमें पर्सपेक्टिव में एडजस्ट कर लेना है। फिर से कंट्रोल टी प्रेस करना है, शिफ्ट होल्ड करके हमें इसे विड्थ में डिक्रीज कर लेना है कुछ इस तरीके से। साइड वाली लेयर को सिलेक्ट करना है, प्रेस करना है control T for transform, select करना है पर्सपेक्टिव और इसे भी हमें पर्सपेक्टिव में एडजस्ट कर लेना है। कंट्रोल टी प्रेस करना है और इसका जो विड्थ है उसे हमें डिक्रीज करना है कुछ इस तरीके से। इस वाले आइकन पे डबल क्लिक करना है तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा जो ओरिजिनल रेक्टेंगल का साइज है वो ओपन हो जाता है एक न्यू डॉक्यूमेंट में। तो अब इसमें मैं मैंने जो एक डिज़ाइन क्रिएट करके रखा है टाइम सेव करने के लिए उसे मैं ड्रैग ड्रॉप करके ओपन कर लेता हूँ। कंट्रोल एस प्रेस करना है सेव करने के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हो जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है। साइड वाली लेयर पे भी हमें जो डिज़ाइन है उसे मैं ड्रैग ड्रॉप करके ओपन कर लेता हूँ और इसे अप्लाई करने के लिए मैं कंट्रोल एस कर दूंगा सेव करने के लिए। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये अप्लाई हो चुका है। अब ये जो कॉर्नर है वो प्रॉपर नहीं दिख रहा है, वो ऐसा लग रहा है कि वो बाहर आ रहा है। तो मैं प्रेस करूंगा कंट्रोल टी, सिलेक्ट करूंगा स्क्यू और इसे मैं अंदर की तरफ प्लेस कर लेता हूँ। क्रिएट करना है एक new layer by clicking on create a new layer के आइकन पे। सिलेक्ट करूँगा पेन टूल और यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से एक शेप क्रिएट कर लूँगा। कंट्रोल एंटर प्रेस करना है सिलेक्शन क्रिएट करने के लिए और जो कलर है उसे मैं कर दूंगा ब्लैक पे सेट। प्रेस करना है alt back space colour fill करने के लिए, control D for D selection. तो जैसे कि आप देख सकते हो एक बॉक्स का शेप क्रिएट हो चुका है। अब हमें फिर से एक न्यू लेयर क्रिएट करनी है। सिलेक्ट करना है रेक्टेंगल टूल और कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक रेक्टेंगल क्रिएट करना है। हाइट हमें इसकी रखनी है 800 पे और जो विड्थ है उसे हमें करना है 3 पिक्सल्स पे सेट और इसे हम एडजस्ट कर लेते हैं यहाँ पे। अब एक शेडो क्रिएट करनी है। शेडो क्रिएट करने के लिए मैं क्रिएट करूँगा एक न्यू लेयर और इसे मैं नेम कर देता हूँ शेडो। रेक्टेंगल सिलेक्ट करूँगा और एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लूँगा कुछ इस तरीके से। कंट्रोल टी प्रेस करके मैं सिलेक्ट करूँगा स्क्यू और एक शेडो क्रिएट कर लूँगा। राइट क्लिक करके हमें इसे कन्वर्ट टू Smart object में कन्वर्ट कर लेना है। क्लिक करना है फिल्टर पे, सिलेक्ट करना है ब्लर, गॉसियन ब्लर और जो ब्लर के वैल्यू है उसे हमें सेट करना है अराउंड 10 पिक्सल्स पे। क्लिक करेंगे ओके पे और जी और इसकी जो ओपेसिटी है उसे हमें सेट करनी है अराउंड 25% पे। फिर से एक मैं न्यू लेयर क्रिएट कर लेता हूँ by clicking on create a new layer के आइकन पे। पेन टूल सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे एक सिलेक्शन क्रिएट कर लूँगा कुछ इस तरीके से। कंट्रोल एंटर करके सिलेक्शन क्रिएट करूँगा और ऑल्ट बैक स्पेस प्रेस करके मैं इसमें फिल कर दूंगा colour. Control D for D selection. अब हम सारी लेयर्स को कंट्रोल जी करके ग्रुप कर लेते हैं। इसे हम नेम कर देते हैं Mockup. कंट्रोल जे प्रेस करके इसका एक डुप्लीकेट क्रिएट कर सकते हो और जैसे चाहे आप अपने हिसाब से इसे प्लेस करके यूज़ कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप अपना Mockup क्रिएट कर सकते हो इजीली और जो डिज़ाइंस आपको चाहिए वो आप चेंज कर सकते हो कभी भी यहाँ पे प्लेस करके और कंट्रोल एस सेव करके यहाँ पे जो चेंजेस है वो आपको दिख जाएंगे। तो इसी तरीके से हर एक मॉकअप क्रिएट किया जाता है। आगे जाके मैं और भी इन डेप्थ ट्यूटोरियल्स क्रिएट करने वाला हूँ how to create a mockup पे।
होपफुली आप लोगों को वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब मैं आपसे मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।